नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप और मेरा नाम शशांक पांडे है। कल एग्ज़ाम था, BPSC की सड़सठवीं का पीटी का एग्ज़ाम था और एग्ज़ाम से पहले पेपर वायरल हो गया। क्वेश्चन पेपर जो है वो तमाम सोशल मीडिया पर वायरल होने लगे। ऐसे में तमाम राजनीतिक पार्टियां जो हैं वो BPSC के ऊपर आरोप लगा रही हैं और अब BPSC ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें BPSC ने ये लिखा है कि अब पाँच लाख छात्रों को परीक्षा के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। परीक्षा के क्रम से कम दिन माह का समय लगेगा। अभी पूरी प्रक्रिया की जांच होगी, जांच के बाद ही आयोग आगे की परीक्षा के लिए तिथि जारी करेगा। अब जो है आगे की जो परीक्षा है यानी सड़सठवीं की ही जो परीक्षा होगी, जो ये रद्द हो गया है ये परीक्षा, अब दूसरी जो परीक्षा होगी उसके लिए अभी तिथि जो है वो निर्धारित नहीं किया गया है। पूरे जांच के बाद ही तिथि निर्धारित किया जाएगा। जांच प्रक्रिया में जो लोग दोषी पाएंगे उन पर कार्रवाई होगी। कल जिस तरह से नीतीश कुमार ने भी कहा है कि देखिए जो भी दोषी होंगे उसके ऊपर कार्रवाई होगी। उसके बाद अब BPSC ने भी ये क्लियर कर दिया है कि आपको लगभग दो से तीन माह तक इंतज़ार करना पड़ेगा। उसके बाद ये जब पूरा मामला समझ में आएगा, जब पूरे जांच प्रक्रिया में जो दोषी हैं वो अगर पकड़े जाते हैं उन पर कार्रवाई होगी। उसके बाद जो है परीक्षा की दूसरी तिथि जो है वो जारी की जाएगी। देखिए Bihar की राजनीति तो पूरी तरीके से गर्म हो चुकी है। नेता प्रतिपक्ष हो, चाहे चिराग पासवान हो, चाहे मुकेश सहनी हो, सभी लोग ट्वीट करके BPSC के ऊपर जो है वो आरोप लगा रहे हैं और लगातार बेरोज़गारी की बात उठ रही है। लगातार ये कहा जा रहा है कि Bihar में बेरोज़गारी है और ऐसे में जब BPSC का पेपर लीक हो जाता है तो तमाम विपक्षी पार्टियों को एक बड़ा मौका मिल जाता है सरकार के ऊपर तंज कसने का। और ऐसे में सभी विपक्षी पार्टियां वो भूमिका निभा रही हैं। चाहे तेजस्वी यादव का ट्वीट देख लीजिए आप, चाहे चिराग पासवान का ट्वीट देख लीजिए या फिर मुकेश सहनी का ट्वीट देख लीजिए, तीनों लोगों ने BPSC के ऊपर निशाना साधा है। साथ ही साथ सरकार के ऊपर भी निशाना साधा है और कहा है कि ये कैसी आयोग है, मतलब आए दिन बच्चे जो हैं वो सड़कों पर रहते हैं। चाहे हर मामले में देख लीजिए, बीएसएससी के मामले में देख लीजिए, BPSC के मामले में देख लीजिए, एसटीईटी के मामले में देख लीजिए, हर वक्त जो है वो छात्र जो हैं वो परेशान हो चुके हैं और हम हमेशा सड़कों पर रहते हैं। तो ये कैसी आयोग है? ऐसे में अब सब जो राजनेता हैं वो तंज कस रहे हैं, BPSC के ऊपर आरोप लगा रहे हैं, BPSC के जो अध्यक्ष हैं उनके ऊपर आरोप लगा रहा सब लोग लगा रहे हैं, छात्र भी लगा रहे हैं, छात्र भी चिंतित है कि आखिर कैसे होगा, कैसे हम लोग की पढ़ाई होगी, क्या इतना पढ़ने के बाद ऐसे पेपर लीक हो जाता है। हर जगह पर सेटर बैठे हुए हैं, हर जगह पर मुन्ना भाई जैसे लोग बैठे हुए हैं, अब कैसे ये समाधान होगा, छात्र भी चिंतित है। ऐसे में BPSC का ये कहना है कि दो से तीन माह तक इंतज़ार करना पड़ेगा, उसके बाद ही जो है परीक्षा का दिन निर्धारित होगा, उसके बाद अच्छे से एग्ज़ाम होगी, सख्ती रहेगी एग्ज़ाम में, पेपर लीक होने की संभावना बिल्कुल नहीं रहेगी। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहें The India Top.